नमस्कार दोस्तों आपका अपने चैनल बेबी के अर्विद फन में आपका स्वागत है तो दियर पैरेंट्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हमारे नवजाज शिशू होते हैं उनके बारे में कि वो दूद को पलट देते हैं यानि की उल्टी वोमेटिंग कर देते हैं तो कई बार बचे प्लेन दूद की उल्टी करते हैं तो कई बार बचे फटे हुए दूद की लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो ऐसा क्यों करते हैं उल्टियों के भी अलग-अलग मतलब होते हैं आज की इस वीडियो को लास तक जरूर देखना क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही जादा इंपोर्टेंट होने वाली है तो आईए फ्रेंट्स बिना टाइम वेस्ट करें शुरू करते हैं आज का वीडियो पहला है अगर आपने अपने बच्चे को दूद अभी अभी पिलाया है और तुरंत बाद आपने उसको ड़कार भी नहीं दिलाएए तो इस केस में भी बच्चा अपना दूद बाहर निकाल दिता है यानि की पलर दिता है बच्चे को दूद पिलाने के तुरंत बाद बच्चे को ड़कार जरूर दिलाएए ड़कार दिलाना उतना ही जरूरी होता है जितना की बच्चे को दूद पिलाना सेकंड है कि बच्चा क्या करता है कई बार दूद पीने के बाद भी कई बार दकार दिलाने के बाद भी वो बच्चा दूद निकालता रहता है इस case में बच्चे को सरदी लग जाती है अगर बच्चा इस तरह से दूद निकाल रहा है तो समझ जाएए कि बच्चे को सरदी लग चुकी है आप तुरन्थी अपने डॉक्टर के पास संपरक करें क्योंकि कहा जाता है कि अगर बच्चे को जादा सर्दी बन जाएगी तो बच्चे को नमونिया होने का भी डर रहता है थर्ड है अगर आपका बच्चा फटा हुआ दूद निकाल रहा है तो ये दूद निकालना अच्छा होता है ऐसा कहा जाता है कि जब बच्चा फटा हुआ दूद निकाले तब बच्चे का जो पेट होता है वो बढ़ारता है बच्चा अपना तो इस कारण से बच्चे का फटा हुआ दूद बच्चा निकालता है तो बच्चे का फटा हुआ दूद निकाला अच्छा होता है उल्टी ठीक करने के उपाये 6 महीने से छोटे बच्चे को आप कभी भी कुछ भी नहीं दे सकते हैं अब घर पर ही इलाइची का पानीको उबाल कर बच्चे को 3-4 बार दिन में एक एक चम्मज दिला सकते हैं ऐसा करने से बच्चे को तुरंट आराम मिलेगा बच्ची को सर्दी से जरूर बचाएं साथ ही आप बच्चे को डोमेस्टन लाम की दवाई भी दे सकते हैं दूद पिलाने से आदा गंटा पहले दोस्तो दोस्तों उमीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर जरूर करना अगर आप लोग मेरे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्काब भी करना थैंक्यो फॉर वोचिंग दिस वीडियो बाबाई दोस्तों